तो जो वीडियो बनाते हैं उनको पता होगा कि कैसे वीडियो बनाने में कितने लिकत आती है वेलकम टू माई चैनल गाईज माई ट्रेवल एन लाइफ स्टाइल में आपका हारदिक स्वागत है तो ये वीडियो फ्रेंड्स दीपावली से पहले की सफाई का है माफ कीजिएगा मैं इसे बाद में डाल रही हूँ तो आज शेयर करती हूँ आपके सांगे पूरा वीडियो देख लीजिएगा तो अभी मैंने करने हैं ये कोशिश करने वाली हूँ मैं ये कर्टन वगर निकालने की और और क्लीनिंग करने वाली हूँ इधर की पूजा रूम की आज देखो कितने क्लीनिंग कर पाती हूँ ये वाल थोड़ा सा पूजा रूम में जो है न धूबबती लगाने कर दो हाँ स्मीज़ु मैं सूश्च ख़याओ तो आज जो है हम इस केत को कलर चेन्ज करने वाले है रेट कलर में हम कर रहे हैं तो वरी सुफаты है स्भाइब ज़नीर तो वर्बस यहां वाले हम करने वाले हैं Beschल रड़ं shortly आज हम बने हुए हैं पेंटर पेंटर बने हुए हैं तो आज हम करने वाले हैं इसको पेंट तो अपने मुख्य द्वार को तो हमें सजाना ही चाहिए घर में चाहिए हम कर पाएं या नहीं कर पाएं तो आज हम सजा रहे हैं अपने घर के मुख्य द्वार को लेतने फूरा पेंट उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे हो रहा है और हम कर रहे हैं ये वाला कलर हाथ और मुह सब पोर दिया हमने पहले था ये कलर और आप कर रही हूं ये कलर तो अभी आपको दिखाती हूं पहले वाला कलर अच्छा है कि अपका कलर अच्छा है देखते हैं कैसा लगता है तो फ्रेंट्स जो है मैंने एक साइट को करियर रूम की सफाई ये जो मॉप है मॉप से आजकल जो पेंट आ रहा है वो मतलब वाशिबल है उसको आप साफ कर सकते हैं तो मैंने भी मॉप और ये सर्फ की मदद से वाल एकदम साफ कर दी थी क्लीन हो गए ये देखे पूरा अच्छे से हमने साफ कर दिया उसके बाद मैंने कुछ अल्पना भी दी है ये देखी और साथ साथ में पार सल आ गया है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूं जो हेल्थ से रिलेटर है आप साथ जालते हैं तो इसी के मद्दे रजब हैने आज एक और स्माता पिता हमारे दादा दाली नाना अनी सब लोहे की कढ़ाई यूज करते हैं लेकिन अब सुनने में आया है कि उसमें भी जो आयरन जम जाता है जन्क जो है वो ठीक से साबना की जाए तो उससे भी बहुत सारे विमारियां हो जाती है हाला कि हम लोग प्रि यूट्यूब फैमली है और आप लोग भी अपनी अपनी सब हेल्ट की देखाल करते हैं तो इस यह मैंने मगाई है यह 1000 के अराउंड है और इसमें इसको भी यूज करने के काफी भाली है और यह इंडेक्शन बेस्टी है माइक्रोवेव कोन के मतलब कि मेरा माइक्रोवेव इसको पड़ूंगी में इसमें क्या है तो और एक बात आपके साथ करना चाहिए तो मैंने इसमें गूगल में सर्च किया कि इसको कैसे क्लीन करते हैं तो उसमें लिखावाए कि इसको आलो या बेकिंग सोडा जहां उससे आप इसको साफ कीजिए और आपको मोटे स्क्रबर से साथ इसको नहीं करना है इसको भी मतलब हैंडल अच्छे से ही करना है और पसंद आई है काफी मतलब इसमें हरी सब्जियां बांकी जो भी है अब मैं इसको ही यूज करूंगी नोनिस्टिक और जो अयूमिनियम की कढ़ाई में अभी तर मैं यूज करते हैं लाइट आन क तो दोस्तों यह वीडियो दो दिन का है इतने सारे काम वे उसके बाद हमने इसको गेट में पेंट करके और हमने इसको दिवाली के लिए रेडी भी कर दिया है आपको कैसा लगा मेरी तैयारी का ये व्लोग साफ सफाई दिपावली की तैयारी फिर से आपको हैपी दिवाली आपकी जीवन में खुशी आएं सब स्वस्त रहें मस्त रहें ये देखिए मैंने इतनी जगे अलपना भी दे दी है आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए और ये देखिए सब मैंने मंदिर मंदिर सब सजा के फिर आपके साथ ये इसको शेयर कर रही हूँ दो से तीन दिन का जो ये है वीडियो है क्लीनिंग के साथ अब जो है ठीक घर सजाने के बाद इस तरीके से लग रहा है पहले गेट ऐसा था और अब ये गेट इस कलर का है कैसा लगा आपको जरूर बताईएगा आपके कमेंट का मैं इंतिजार करूंगी धन्यवाद मिलती हूँ दिपावली के नेक्स ब्लॉग में दिपावली का वीडियो मेरे चैनल में है उसको जाके जरूर देखिएगा और मिलती हूँ मैं भाईया दूसके वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई टेक केर के बाईया थे घमार है आपके पूसको जाई ने टेक मिलती है ने कहँशों बाईया धरे को जाम इंति तोस्क प eternवाई